नमस्कार, Akhand Bharat से India सीरीज में आपका स्वागत है। इस the chronology of Indian kingdoms सतयुग से 20वीं शताब्दी सी की सीरीज में हम जानेंगे सतयुग से आज के India तक के साम्राज्यों का सफर। साथ ही हम जानेंगे इन साम्राज्यों की कुछ खास बातें और उनके समय में होने वाली कुछ महत्वपूर्ण घटनाएं और निर्माण। इस सीरीज का ये 21वां चैप्टर है। इसमें हम छह सौ छियासठ CE से 735 CE के साम्राज्यों के विषय में जानेंगे। इस कालखंड में पारसी लोगों का फारस, जिसे अब Iran कहते हैं, से भारत में प्रवास के लिए आना शुरू हुआ था। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये चैप्टर। इस सीरीज में बताई जानकारी और चित्र विभिन्न किताबों व वेबसाइट से एकत्रित करी गई हैं। इन सभी का सत्यापन हर पृष्ठ के नीचे दिए गए विवरण से किया जा सकता है। इसको बनाने में जो जानकारी और चित्र दिखाए गए हैं, हम उन सभी पुस्तक व वेबसाइट के लेखक और प्रकाशकों को इसके लिए पूरा श्रेय देते हैं व उनका आभार और हार्दिक धन्यवाद करते हैं। Navasarika के Chalukya छह सौ सड़सठ CE से सात सौ तिरपन CE तक रहे। वहां की राजधानी गुजरात में नवसारी, जिसे पहले Navasarika या नागमंडल कहते थे, थी। धर्षराय जयसिंह वर्मन यहाँ के पहले राजा थे और कीर्तिवर्मन द्वितीय या रहप्पा अंतिम राजा थे। यहाँ के राजा भारतीय उपमहाद्वीप मूल के निवासी थे, हिंदू धर्म को मानते थे। Navasarika के Chalukya के पहले बादामी के Chalukya आए थे। Navasarika के Chalukya के बाद राष्ट्रकूट राजवंश आया था। Chalukya ने छठवीं शताब्दी से बारहवीं शताब्दी के बीच दक्षिणी और मध्य भारत पर शासन किया। तीन निकट से संबंधित लेकिन भिन्न राजवंश अर्थात बादामी या वातापी Chalukya, जागीरदार में Navasarika के Chalukya शामिल हैं, पूर्वी या वेंगी Chalukya, पश्चिमी या कल्याणी Chalukya, जागीरदार में लाट के Chalukya शामिल हैं। Navasarika के Chalukya को गुजरात के प्रारंभिक Chalukya भी कहा जाता है। बादामी के Chalukya के अधीन घर्षराय जयसिंह वर्मन दक्षिणी गुजरात, नासिक क्षेत्र और उत्तरी कोंकण के राज्यपाल थे। उन्होंने बादामी के Chalukya के जागीरदार के रूप में शासन किया। सात सौ सैंतीस सी में उन्होंने नवसारी के पास लड़ाई में उमय्यद खिलाफत को हराया। आठवीं शताब्दी CE में राष्ट्रकूट राजवंश ने उन्हें अपने साथ मिला लिया। संजान और नवसारी में पारसी का प्रवास। फारस या Iran का सासनी साम्राज्य, जो कि एक पारसी साम्राज्य था, छह सौ इक्यावन CE में ध्वस्त हो गया और यह जल्द ही राशिदुन खिलाफत का हिस्सा बन गया, जिसके परिणामस्वरूप जनसंख्या का इस्लाम में रूपांतरण हुआ और जल्द ही इस्लाम वहां का प्रमुख धर्म बन गया। धार्मिक उत्पीड़न से बचने के लिए पारसी कहे जाने वाले पारसी लोग फारस की खाड़ी में होर्मुज से जहाज से यात्रा करते थे और दीव में भारतीय तट पर उतरते थे। फिर वे तट के साथ साथ संजान शहर चले गए।
संजान का नाम उनके द्वारा उत्तरी Iran में जांजन नाम के एक शहर की याद में रखा गया था। संजान में स्थानीय हिंदू राजा जदी राणा ने उन्हें कुछ शर्तों के तहत आश्रय और बसने के लिए जमीन दी। ये शर्तें थीं कि वे स्थानीय गुजराती भाषा को अपनाएंगे, कि उनकी महिलाएं स्थानीय साड़ी पोशाक अपनाएंगी और वह अब से हथियार उठाना बंद कर देंगे। पारसी संजान में बस गए और वलसाड में उदवाड़ा में 721 में भारत में एक प्रथम श्रेणी का अग्नि मंदिर Iranshah अताश बेहराम नामक अपना पहला अताश बहराम स्थापित किया। Iranshah अताश बेहराम भारत के आठ अग्नि मंदिरों में से पहला है। जमशेदजी टाटा एक प्रमुख पारसी व्यवसायी नवसारी के थे। त्रिपुरी के कलचुरी 675 सी से 1210 सी तक रहे। वहां की राजधानी मध्य प्रदेश में तेवर, जिसे पहले त्रिपुरी कहते थे, थी। वामराज देव यहाँ के पहले राजा थे और त्रैलोक्यमल अंतिम राजा थे। यहाँ के राजा भारतीय उपमहाद्वीप मूल के निवासी थे, हिंदू और जैन धर्म को मानते थे। त्रिपुरी के कलचुरी के पहले गुर्जर प्रतिहार राजवंश आए थे। त्रिपुरी के कलचुरी के बाद गाहड़वाल राजवंश, चंदेल राजवंश, मालवा के परमार, दिल्ली सल्तनत ममलूक राजवंश, गढ़ का गोंड साम्राज्य, रत्नपुर के कलचुरी आए थे। माना जाता है कि कलचुरी हैहय के वंशज थे। किंवदंतियों के अनुसार कल्ली का अर्थ है लंबी मूछ है और चुरी का अर्थ है तेज चाकू। लंबी और स्पष्ट मूछों के कारण इनका नाम कलचुरी पड़ गया। उन्होंने एक के बाद एक निम्न नामों से राज्य किया। महिष्मती कलचुरी या प्रारंभिक कलचुरी 550 सी से 620 सी तक, त्रिपुरी के कलचुरी या उत्तरी कलचुरी साम्राज्य 675 से 1210 सी तक, सरयू पार के कलचुरी 800 सी से 1080 सी, रतनपुर के कलचुरी 1000 सी से 1225 सी तक, कल्याणी के कलचुरी या दक्षिणी कलचुरी साम्राज्य ग्यारह सौ छप्पन सी से ग्यारह सौ इक्यासी सी। उन्हें उत्तरी कलचुरी या चिदी, हैहय, धलस, तुमन्ना के कलचुरी भी कहा जाता है। उन पर अंततः चंदेल राजवंश, मालवा के परमार और दिल्ली सल्तनत ममलूक राजवंश द्वारा कब्जा कर लिया गया था। उनके शासनकाल के प्रमुख निर्माण मैहर सतना में दसवीं शताब्दी से ग्यारहवीं शताब्दी का गोलामठ मंदिर, अमरकंटक में ग्यारहवीं शताब्दी सी का त्रिमुखी मंदिर, अमरकंटक में ग्यारहवीं शताब्दी सी का कर्ण मंदिर, भेड़ाघाट जबलपुर में ग्यारहवीं शताब्दी सी का Chausath योगिनी मंदिर, चौरा कवर्धा में 1050 सी का Bhoramdeo मंदिर।
जाबुलिस्तान के रुतबिल 680 सी से 870 सी तक रहे। वहां की राजधानी अफगानिस्तान में गजनी थी। तेगिन शाह यहाँ के पहले राजा थे। यहाँ के राजा भारतीय उपमहाद्वीप मूल के निवासी थे, हिंदू धर्म को मानते थे और बैक्टीरियन उनकी भाषा थी। जाबुलिस्तान के रुतबिल के पहले तुर्क शाही राजवंश हफ्ताली साम्राज्य आए थे। जाबुलिस्तान के रुतबिल के बाद सफारी राजवंश, लावेक राजवंश आए थे। जाबुलिस्तान अफगानिस्तान में जाबुल और गजनी का क्षेत्र है। रुतबिल का सही नाम जुनमिल है, जो जून भगवान से लिया गया है, जिसका मंदिर इस्लाम के आने से पहले जमींदावर में था। तुर्कशाही राजवंश के दूसरे राजा तेगिन शाह जाबुलिस्तान चले गए और जाबुलिस्तान के रुतबिल नामक अपना राज्य स्थापित किया। सुनबिल जाबुलिस्तान का शाही राजवंश था। छह सौ इकसठ सी में उमैयद खिलाफत ने जाबुल पर पहला अरब आक्रमण किया। यह लड़ाई आठ सौ पैंसठ सी तक जारी रही, जब आखिरी जुनबिल गिर गया। छह सौ तिरपन से छह सौ चौवन सी में उमैयद खिलाफत के एक जनरल अब्दुल रहमान बिन समारा ने जुनबिल क्षेत्र में जून मंदिर में प्रवेश किया और जून भगवान की सुनहरी मूर्ति के दोनों हाथ काट दिए और मूर्ति के माणिक की आंखों को निकाल लिया। चावड़ा राजवंश सात सौ छियालीस सी से नौ सौ बयालीस सी तक रहा। वहां की राजधानी गुजरात में Panchasara और पाटन, जिसे पहले अनहलवाड़ कहते थे, थी। वनराज यहाँ के पहले राजा थे। यहाँ के राजा भारतीय उपमहाद्वीप मूल के निवासी थे, हिंदू धर्म को मानते थे और प्राचीन गुजराती और प्राकृत उनकी भाषा थी। चावड़ा राजवंश के पहले वल्लभी के मैत्रक गुर्जर प्रतिहार राजवंश आए थे। चावड़ा राजवंश के बाद गुजरात के Chalukya, चुडासमा राजवंश, कच्छ साम्राज्य आए थे। चावड़ा वल्लभी के मैत्रिक के जागीरदार थे। उन्होंने वल्लभी के मैत्रिक के पतन के बाद वे स्वतंत्र हुए। अंतिम चावड़ा शासक सामंत सिंह के पास कोई संतान नहीं थी। उसने मूलराज को अपना उत्तराधिकारी बनाया। मूलराज ने उसे नौ सौ बयालीस सी में राज सिंहासन से हटा दिया और सोलंकी राजवंश की स्थापना की, जिसे गुजरात के Chalukya भी कहा जाता है। उनके शासनकाल के प्रमुख निर्माण पाटन में आठवीं शताब्दी सी का Panchasara पार्श्वनाथ मंदिर। मल्लभूमि साम्राज्य छह सौ चौरानवे सी से उन्नीस सौ सैंतालीस सी तक रहा। वहां की राजधानी पश्चिम बंगाल में लौग्राम, प्रद्युम्नपुर जो अज्ञात है, विष्णुपुर जिसे पहले बोन विष्णुपुर कहते थे, थी। आदिमल या रघुनाथ यहाँ के पहले राजा थे और कलीपद सिंह ठाकुर अंतिम राजा थे। यहाँ के राजा भारतीय उपमहाद्वीप मूल के निवासी थे, हिंदू धर्म को मानते थे और संस्कृत बंगाली उनकी भाषा थी। मल्लभूमि साम्राज्य के बाद भारत गणराज्य आया।
इन्हें मल्लवंश या विष्णुपुर साम्राज्य भी कहा जाता है। साम्राज्य संस्थापक आदिमल को बागड़ी राजा के नाम से भी जाना जाता था। पंद्रह से पंद्रह सी के दौरान राजा धारीमल ने बंगाल सूबे के नवाब के अधीन मुगल साम्राज्य की आधिपत्य स्वीकार कर लिया। 1707 सी में विष्णुपुर को ब्रिटिश साम्राज्य कंपनी राज को सौंप दिया गया था। उन्नीस सी में इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पर हस्ताक्षर कर वह भारत गणराज्य में सम्मिलित हुए। उनके शासनकाल के प्रमुख निर्माण ओंडा, बाहुलारा, बांकुरा में दसवीं शताब्दी सी का Siddeswara मंदिर, विष्णुपुर में नौ सौ सत्तानवे सी का मृणमयी मंदिर, तारापुर में ग्यारह सौ बानवे सी का Tarapith मंदिर, यह इक्यावन शक्ति पीठों में से एक है। ऐसा माना जाता है कि देवी सती की पुतली यहां गिरी थी। मंदिर का पुनर्निर्माण 1818 सी में किया गया था। मल्लारपुर वीरभूम में ग्यारह सौ बानवे सी का मल्लारपुर शिव मंदिर, दीहर विष्णुपुर में तेरह सौ छियालीस सी का सानरेश्वर या संदेश्वर और शैलेश्वर शिव मंदिर, विष्णुपुर में सोलह सौ सी का Rasmancha मंदिर, विष्णुपुर में सोलह सौ बाईस सी का Malleswar मंदिर, विष्णुपुर में सोलह सौ तैतालीस सी का Pancha Ratna मंदिर, विष्णुपुर बांकुरा में सोलह सौ तैतालीस सी का श्याम राय मंदिर, गोकुल नगर बांकुरा में सोलह सौ तैतालीस सी का गोकुल चंद मंदिर, विष्णुपुर में सोलह सौ पचपन सी का जोर बंगला मंदिर, विष्णुपुर में सोलह सौ छप्पन सी का कालाचंद मंदिर, विष्णुपुर में सोलह सौ अट्ठावन सी का लालजी मंदिर, विष्णुपुर में सोलह सौ उनसठ सी का राधा विनोद मंदिर, विष्णुपुर में सोलह सौ पैंसठ सी का Madangopal मंदिर, विष्णुपुर में सोलह सौ पैंसठ सी का मुरली मोहन मंदिर, विष्णुपुर में सोलह सौ चौरानवे सी का मदन मोहन मंदिर, विष्णुपुर में सत्रह सौ छब्बीस सी का जोर मंदिर, विष्णुपुर में सत्रह सौ उनतीस सी का राधा गोविंद मंदिर, विष्णुपुर में सत्रह सौ सैंतीस सी का राधा माधव मंदिर, विष्णुपुर में सत्रहवीं शताब्दी सी का नंदलाल मंदिर, विष्णुपुर बांकुरा में अठारहवीं शताब्दी सी का पटपुर मंदिर, विष्णुपुर में सत्रह सौ अट्ठावन सी का राधेश्याम मंदिर। कहलूर रियासत छह सौ सत्तानवे सी से उन्नीस सौ सैंतालीस सी तक रहा। वहां की राजधानी हिमाचल प्रदेश में Kot Kahlur, सुनहानी और बिलासपुर थी। बीरचंद यहाँ के पहले राजा थे और आनंद चंद अंतिम राजा थे। यहाँ के राजा भारतीय उपमहाद्वीप मूल के निवासी थे, हिंदू धर्म को मानते थे। वह ब्रिटिश भारत की एक रियासत थे। कहलूर रियासत के बाद भारत गणराज्य आया।
यह 1815 में बिलासपुर राज कहलाता था। छह सौ सत्तानवे सी में चंदेरी के राजा हरिहर चंद कांगड़ा में ज्वालामुखी की तीर्थ यात्रा के रास्ते में कांगड़ा के तत्कालीन राजा द्वारा मारे गए थे। मृत राजा के पुत्र वीरचंद ने घर वापस नहीं जाने का फैसला किया और नया राज कहलूर राज स्थापित किया। 1570 सी में राजा ज्ञानचंद ने इस्लाम धर्म अपना लिया। वे 1803 सी से 1815 सी तक नेपाल साम्राज्य के कब्जे में रहे। 1815 सी में ब्रिटिश साम्राज्य कंपनी राज ने नेपाल साम्राज्य के गोरखाओं को खदेड़ दिया और वह ब्रिटिश साम्राज्य कंपनी राज के संरक्षित राज बन गए। उन्नीस सौ सैंतालीस सी में इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पर हस्ताक्षर कर वह भारत गणराज्य में सम्मिलित हुए। उनके शासनकाल के प्रमुख निर्माण Naina Devi पहाड़ी में छह सौ सत्तानवे सी से 730 सी के दौरान राजा बीरचंद ने Kot Kahlur का किला निर्माण कराया। छह सौ सत्तानवे सी से 730 सी बिलासपुर में Naina Devi पहाड़ी पर Naina Devi मंदिर, यह देवी सती के शक्तिपीठों में से एक है। ऐसा माना जाता है कि देवी सती की दाहिनी आंख यहां गिरी थी। धोलरा बिलासपुर में सत्रहवीं शताब्दी सी का श्री बाबा नाहर सिंह मंदिर। कत्यूरी साम्राज्य 700 सी से 1200 सी तक रहा। वहां की राजधानी उत्तराखंड में Baijnath, जिसे पहले कत्यूर या कार्तिकेयपुर कहते थे, Joshimath जिसे पहले ज्योतिमठ कहते थे, थी। वासुदेव कटरी यहाँ के पहले राजा थे और वीरदेव अंतिम राजा थे। यहाँ के राजा भारतीय उपमहाद्वीप मूल के निवासी थे, हिंदू और बुद्ध धर्म को मानते थे और कुमाऊनी, संस्कृत और दोतियाली उनकी भाषा थी। कत्यूरी साम्राज्य के पहले कुनिंद साम्राज्य आया था। कत्यूरी साम्राज्य के बाद चांद साम्राज्य, खसमल साम्राज्य, डोटी साम्राज्य आया था। उन्हें ज्योतिर्यन साम्राज्य या कुर्मांचल साम्राज्य भी कहा जाता था। अंतिम शासक वीरदेव उच्च कर संग्रह और लोगों को अपने दास के रूप में काम करने के लिए मजबूर करने के कारण अलोकप्रिय हो गए। उनकी मृत्यु के बाद उत्तराधिकारी का गृह युद्ध राज्य के पतन और विखंडन का कारण बना। अंततः उन्हें चांद साम्राज्य द्वारा विस्थापित कर दिया गया। उनके शासनकाल के प्रमुख निर्माण Artola जागेश्वर में सातवीं शताब्दी से चौदहवीं शताब्दी सी का जागेश्वर मंदिर परिसर, Joshimath में नौवीं शताब्दी सी का वासुदेव मंदिर, नौवीं शताब्दी सी का Katarmal सूर्य मंदिर परिसर, बारहवीं शताब्दी सी का Baijnath मंदिर परिसर।
कन्नौज का वर्मन राजवंश 725 सी से विलंबित 8वीं शताब्दी सी तक रहा। वहां की राजधानी उत्तर प्रदेश में कन्नौज थी। यशोवर्मन यहाँ के पहले राजा थे और भोज अंतिम राजा थे। यहाँ के राजा भारतीय उपद्वीप मूल के निवासी थे, हिंदू धर्म को मानते थे और संस्कृत उनकी भाषा थी। कन्नौज का वर्मन राजवंश के पहले पुष्यभूति राजवंश आए थे। कन्नौज का वर्मन राजवंश के बाद कन्नौज के आयुध आए थे। पुष्यभूति राजवंश के अंतिम शासक हर्षवर्धन की बिना उत्तराधिकारी के मृत्यु हो गई, जिसके परिणामस्वरूप राज्य का विघटन हुआ। छिहत्तर वर्षों के बाद यशोवर्मन कन्नौज के शासक के रूप में उभरा। गौड वहो एक प्राकृत भाषा का महाकाव्य है, जिसकी रचना यशोवर्मन के दरबार में रहने वाले कवि वाक्पति राजा द्वारा की गई थी, जिसमें यशोवर्मन को बिहार, बंगाल, पश्चिम दक्कन, सिंधु घाटी और कश्मीर सहित उत्तर भारत के बड़े क्षेत्र पर विजय प्राप्त करने के रूप में दर्शाया गया है। यशोवर्मन ने उत्तराधिकारियों ने राज्य का विस्तार नहीं किया और सभी कमजोर राजा थे, जिसके परिणामस्वरूप वह कन्नौज के आयुध साम्राज्य से हार गए। कनिका रियासत 726 सी से 1817 सी तक रहा। वहां की राजधानी उड़ीसा में राजकनिका, बजरपुर, रीघागढ़ थी। यहाँ के पहले राजा भुजबल भांज थे और बलभद्र भंज देव अंतिम राजा थे। यहाँ के राजा भारतीय उपमहाद्वीप मूल के निवासी थे, हिंदू धर्म को मानते थे। कनिका रियासत के बाद ब्रिटिश साम्राज्य कंपनी राज आया था। 1817 सी में इन्हें जमींदारी में घटा दिया गया था। उनके शासनकाल के प्रमुख निर्माण राजकनिका में कनिका पैलेस उनके शासनकाल के दौरान बनाया गया था। Jaisalmer रियासत 731 सी से उन्नीस सौ सैंतालीस सी तक रहा। वहां की राजधानी राजस्थान में तनोट, Lodrawa जिसे पहले लोदुरवा कहते थे, और Jaisalmer थी। केहर यहाँ के पहले राजा थे और जवाहिर सिंह बहादुर अंतिम राजा थे। यहाँ के राजा भारतीय उपमहाद्वीप मूल के निवासी थे, हिंदू धर्म को मानते थे। वह ब्रिटिश भारत के एक रियासत थे। Jaisalmer रियासत के बाद भारत गणराज्य आया था। Jaisalmer को गोल्डन सिटी कहा जाता है। Jaisalmer का भट्टी वंश यदु के वंशज होने का दावा करता है। उन्होंने मूल रूप से अफगानिस्तान के कुछ हिस्सों पर शासन किया। उनके पूर्वजों में से एक रावल गज ने गजनी शहर की स्थापना की। 731 सी में केहर या एहर प्रथम ने तनोट की स्थापना की। तब इसे तनोट राज्य या भाटी राजवंश कहा जाता था। आठ सौ तिरपन सी से नौ सौ आठ सी के दौरान देवराज ने Jaisalmer शाही राजवंश की स्थापना की। ग्यारह सौ छप्पन सी में राजा रावल जैसल ने Jaisalmer को लोडोवा के नाम से स्थापित किया, जिसे बाद में गोरी राजवंश द्वारा नष्ट कर दिया गया था। बारह सौ चौरानवे सी से तेरह सौ एक सी के दौरान राजा रावल जेतसी को दिल्ली सल्तनत खिलजी राजवंश द्वारा आठ साल की घेराबंदी का सामना करना पड़ा, जिसकी वजह अपनी आबरू बचाने के लिए महिलाएं जौहर यानी आत्महत्या करती थीं।
आखिरकार Jaisalmer रियासत ने किले पर फिर से कब्जा कर लिया। तेरह सौ पचास सी से तेरह सौ अस्सी सी के दौरान दूसरा जौहर इसी तरह की परिस्थितियों में होता है। इस बार दिल्ली सल्तनत तुगलक राजवंश के खिलाफ। पंद्रह सौ तीस सी से पंद्रह सौ इक्यावन सी के दौरान राजा रावल लूनाकरण के समय में जब एक अफगानी अमीर अली ने Jaisalmer पर हमला किया, तभी तीसरा जौहर भी हुआ, जिसे आधा जौहर भी कहा जाता है। अमीर अली ने रावल लूनाकरण की अनुमति प्राप्त की, जिससे कि वह अपनी पत्नियों को Jaisalmer की रानियों से मिलाने दे। अमीर अली ने महिलाओं वाली पालकियों में महिलाओं के बीच में सशस्त्र योद्धा भरे हुए थे, जिन्होंने किले के पहरेदारों को आश्चर्यचकित कर दिया। जब रावल को लगा कि वह एक हारी हुई लड़ाई लड़ रहा है, तो उसने अपनी महिलाओं को अपने हाथों से मार डाला, क्योंकि उनके पास अंतिम संस्कार की चिता की व्यवस्था करने के लिए पर्याप्त समय नहीं था। दुख की बात है कि जौहर के तुरंत बाद अतिरिक्त सैन्य मदद पहुंची और अमीर अली को तोप के गोले से उड़ा दिया गया। 1570 सी में राजा रावल हर राज के शासनकाल में उन्होंने मुगल साम्राज्य की अधीनता स्वीकार कर ली। उन्नीस सौ सैंतालीस में इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पर हस्ताक्षर कर वह भारत गणराज्य में सम्मिलित हुए। उनके शासनकाल के प्रमुख निर्माण तनोट में 828 सी का Tanot Mata मंदिर, अहमदपुर पूर्वी तहसील पाकिस्तान में नौवीं शताब्दी सी का Derawar किला, Lodrawa में नौवीं शताब्दी सी का Lodrawa जैन मंदिर, जिसे ग्यारह सौ बावन सी में गजनवी साम्राज्य के गजनी ने लूट लिया था। Jaisalmer में ग्यारह सौ पचपन सी का Jaisalmer किला, Jaisalmer में ग्यारह सौ छप्पन सी का Gadisar झील, Pokhran में पंद्रह सौ पचास सी का Pokhran किला। मेवाड़ साम्राज्य गुहिला राजवंश सात सौ चौंतीस सी से तेरह सौ तीन सी तक रहा। वहां की राजधानी राजस्थान में नागदा, अहर जिसे पहले अघाता कहते थे, और चित्तौड़ थी। बप्पा रावल या कालभोज यहाँ के पहले राजा थे और रतन सिंह अंतिम राजा थे। यहाँ के राजा भारतीय उपमहाद्वीप मूल के निवासी थे, हिंदू धर्म को मानते थे। मेवाड़ साम्राज्य गुहिला राजवंश के पहले मेवाड़ साम्राज्य मोरी राजवंश आए थे। मेवाड़ साम्राज्य गुहिला राजवंश के बाद दिल्ली सल्तनत खिलजी राजवंश आया था। उन्हें मेवाड़ का गुहिलोत भी कहा जाता था। मेवाड़ साम्राज्य मोरी राजवंश के अंतिम शासक मानमोरी ने अपने राज्य में राजकुमार बप्पा रावल को आश्रय दिया और उन्हें अपने राज्य का जागीरदार बना दिया। बप्पा ने अरब आक्रांताओं के खिलाफ मानमोरी के अभियान का नेतृत्व किया, जिसने उन्हें एक प्रसिद्ध नाम बना दिया। सात सौ चौंतीस सी में बप्पा रावल ने मानमोरी को अपदस्थ कर दिया और अन्य रईसों की मदद से चित्तौड़ के राजा बने और मेवाड़ साम्राज्य गुहिला राजवंश की शुरुआत की। दसवीं शताब्दी सी के दौरान राजा अंबा प्रसाद ने गजनवी साम्राज्य के महमूद गजनी से लड़ाई लड़ी और उसे खदेड़ दिया। तेरहवीं शताब्दी सी के दौरान राजा समर सिंह के पुत्र कुंभकर्ण नेपाल चले गए, जहां उनके वंशज नेपाली शाही परिवार बन गए।
बारह सौ चौंतीस सी में उन्होंने दिल्ली सल्तनत ममलूक राजवंश के सुल्तान इल्तुतमिश को हराया। तेरह सौ तीन सी में दिल्ली सल्तनत खिलजी राजवंश के अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ पर आक्रमण किया। वह रानी पद्मावती या Padmini को देखना चाहता था, जो राजा रतन सिंह की पत्नी थी। खिलजी को Padmini के महल से रानी Padmini को दिखाने के लिए रानी के प्रतिबिंब द्वारा दर्पण को इस तरह से बदलने की अनुमति दी गई थी कि अगर वह पीछे मुड़े तो भी उसे कमरा दिखाई नहीं दे रहा था। खिलजी को राजा रतन सिंह ने चेतावनी दी थी कि अगर वह पीछे मुड़ा तो उसकी गर्दन काट दी जाएगी। बाद में तेरह सौ तीन सी में राजा रतन सिंह की मृत्यु हो गई। दिल्ली सल्तनत खिलजी राजवंश के अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ पर आक्रमण किया और किले की दो महीने लंबी घेराबंदी की। उनकी सेना आखिरकार किले में प्रवेश करने में सफल रही। यह महसूस करते हुए कि हार आसन्न थी, रानी पद्मावती ने अपने सम्मान की रक्षा के लिए जौहर में, जो कि चित्तौड़ किले में पहला जौहर था, चिता में कूदकर आत्मदाह कर लिया। बाद में दिल्ली सल्तनत खिलजी राजवंश ने मेवाड़ साम्राज्य पर अधिकार कर लिया। उनके शासनकाल के प्रमुख निर्माण: चित्तौड़गढ़ में सात सौ चौंतीस सी का Rana Kumbha पैलेस, चित्तौड़गढ़ में आठवीं शताब्दी सी का कालिका माता मंदिर, कैलाशपुरी उदयपुर में सात सौ चौंतीस सी का Eklingji मंदिर, तेरह सौ तीन सी में दिल्ली सल्तनत खिलजी राजवंश के अलाउद्दीन खिलजी और बाद में पंद्रहवीं शताब्दी के अंत में मालवा सल्तनत के ज्ञात शाह ने इस मंदिर को लूट लिया और मूर्तियों को क्षतिग्रस्त कर दिया था। बाद में इसे मेवाड़ साम्राज्य सिसोदिया राजवंश के राजा Rana Kumbha द्वारा पंद्रहवीं शताब्दी सी में दोबारा बनाया गया था। जगत गांव उदयपुर में नौ सौ इकसठ सी का Ambika Mata मंदिर, चित्तौड़गढ़ में बारहवीं शताब्दी सी का एक जैन व्यापारी व्यापारी द्वारा बनवाया गया Kirti Stambha, घुमली के सैंदवास सात सौ पैंतीस सी से नौ सौ बीस सी तक रहे। वहां की राजधानी गुजरात में घुमली, जिसे पहले भूटाम बिलिका कहते थे, थी। पुष्येण यहाँ के पहले राजा थे और जाइका द्वितीय अंतिम राजा थे। यहाँ के राजा भारतीय उपद्वीप मूल के निवासी थे, हिंदू धर्म को मानते थे और संस्कृत और प्राकृत उनकी भाषा थी। घुमली के सैंदवास के पहले वल्लभी के मैत्रक आए थे। घुमली के सैंदवास के बाद चुडासमा राजवंश, जेठवा राजवंश आए थे। इन्हें जयद्रथ भी कहा जाता है। वे शायद पाकिस्तान में सिंध से उत्पन्न हुए और अरबों के आक्रमण के बाद दक्षिण की ओर चले गए और गुजरात के पश्चिमी सौराष्ट्र क्षेत्र में खुद को स्थापित किया। प्रारंभ में उन्होंने वल्लभी के मैत्रिक के साथ शासन किया। आठवीं शताब्दी सी के दौरान उन्होंने अब्बासिद खिलाफत की नौसेना को दो बार खदेड़ दिया।
नोलंबा राजवंश 735 सी से एक हजार चौवन सी तक रहा। वहां की राजधानी कर्नाटक में चित्रदुर्ग, आंध्र प्रदेश में हेमावती थी। मंगल नोलंबी धीराज यहाँ के पहले राजा थे और त्रैलोक्यमल्ला नन्नी नोलंबा द्वितीय पल्लव परमनादि अंतिम राजा थे। यहाँ के राजा भारतीय मध्य मूल के निवासी थे, हिंदू धर्म को मानते थे। नोलंबा राजवंश के पहले पल्लव साम्राज्य आया था। नोलंबा राजवंश के बाद मध्यकालीन चोल साम्राज्य आया था। वे पल्लव साम्राज्य, बादामी के Chalukya, पश्चिमी गंग राजवंश, राष्ट्रकूट वंश और पश्चिमी Chalukya साम्राज्य के सामंत थे। उनके शासनकाल के प्रमुख निर्माण चिकबल्लापुर में 806 सीई का Bhoga Nandishwara मंदिर, अरला गुप्पे में 900 सीई का Kalleshwara मंदिर, नंदी में 9वीं शताब्दी सीई का Bhoga Nandishwara मंदिर, हेमवती में 9वीं शताब्दी सीई का Siddeswara मंदिर, अवनी में 10वीं शताब्दी सीई का Ramalingeshwara मंदिर। इसके साथ ही इस सीरीज का ये चैप्टर समाप्त होता है। मिलते हैं एक नए चैप्टर में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।